देखिए, Bihar के अपराधियों का मनोबल धीरे धीरे इतना बढ़ता जा रहा है कि वो बिना किसी डर के ऐसी ऐसी बड़ी बड़ी घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं, जिसके बारे में हम आपको बताने लग जाएंगे तो आप अपना माथा पकड़ लीजिएगा और ये सवाल अपने आप से पूछिएगा कि Bihar में रहना क्या वाकई सुरक्षित है। हमने आपको एक से बढ़कर एक निर्मम हत्याओं के बारे में बताया है। हमने आपको बताया है कि किस प्रकार से वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी के पिता जीतन सहनी की हत्या देर रात उनके घर में घुसकर धारदार हथियारों से कर दी जाती है। हमने आपको बताया है कि किस प्रकार से एक लड़की के मना करने से उसका प्रेमी आधी रात को घर में घुसकर अपनी प्रेमिका के साथ उसकी छोटी बहन और उसके पिता को मौत के घाट उतार देता है। हमने आपको बताया है कि किस प्रकार से एक प्रेमी अपनी प्रेमिका को उसके घर के बाहर से जबरन कार में बिठाकर किडनैप कर लेता है। और इसी क्रम में हम आपको एक और खबर बताने वाले हैं कि किस प्रकार से 23, 24, 25 साल के कुछ मंचले एक तनिष्क के शोरूम में घुसकर दो करोड़ से ऊपर की चोरी करके भाग जाते हैं। आपको बताते चले कि जो खबर हम आपको बताने वाले हैं ये खबर Bihar के पूर्णिया के एक तनिष्क के शोरूम की है। आपको बता दें कि Bihar के पूर्णिया शहर में लाइन बाजार स्थित तनिष्क शोरूम में शुक्रवार दोपहर 12 बजे भीषण डकैती हो गई। सात हथियारबंद बदमाशों ने शोरूम कर्मियों को बंधक बनाकर लगभग दो करोड़ के आभूषण लूट लिए। लूटे गए आभूषण सोने और हीरे के थे। डकैती की पूरी वारदात शोरूम में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। वारदात को महज 15 मिनट के भीतर अंजाम दिया गया है। फुटेज में दो बदमाशों का चेहरा स्पष्ट दिख रहा है, बाकी ने अपने चेहरे पर मास्क लगा रखा था। अपराधियों की उम्र की बात करें तो अपराधी की उम्र मात्र 20 से 25 वर्ष बताई जा रही है। पुलिस ने लुटेरों की सीसीटीवी फुटेज जारी कर उनकी पहचान बताने वालों को तीन लाख रुपए देने का ऐलान भी किया है। शोरूम के कर्मियों ने बताया कि पहले पांच युवक मास्क लगाए ग्राहक बनकर अंदर घुसे। सभी लोग पैदल ही शोरूम तक आए थे। बाद में एक बाइक पर बिना मास्क के सवार दो युवक शोरूम में घुसे और गन पॉइंट पर पहले गार्ड को कब्जे में लिया, फिर बंदूक दिखाकर सभी कर्मियों एवं शोरूम के भीतर पहले से मौजूद ग्राहकों को बंधक बना लिया। सभी के मोबाइल को एक जगह जमा करने के बाद उन्होंने एक एक लॉकर तोड़े और जेवरात निकाल एक बैग में भरने लगे। इतने में दुकान का सायरन बजा तो बैग में रखे जेवरात लेकर सभी बाहर भाग गए। घटना की सूचना पर पहुंचे डीआईजी विकास कुमार एवं एएसपी उपेंद्रनाथ वर्मा ने शोरूम मालिक एवं कर्मियों से लगभग तीन घंटे पूछताछ की। डीआईजी ने बताया कि बदमाश सात की संख्या में थे, यानी बदमाशों की संख्या सात थी। सात लोग एक साथ ग्रुप बनाकर तनिष्क के शोरूम में चोरी करने के मकसद से घुसे थे। पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। लगभग दो करोड़ रुपए के आभूषण की लूट की गई है। पुलिस मुख्यालय की ओर से बदमाशों के बारे में जानकारी देने वालों के लिए तीन लाख रुपए के इनाम की घोषणा की गई है। बदमाशों की धरपकड़ के लिए एएसपी के नेतृत्व में कई टीम का गठन किया गया है। साथ ही मामले में एसटीएफ एवं अंतर जिला पुलिस से सहयोग लिया जा रहा है। आपको बता दें कि ये खबर बिहार के पूर्णिया जिले की है। आप समझिए कि बिहार के जो भी अपराधी हैं उनका मनोबल इस लेवल पर पहुंच चुका है कि उनको इस बात का डर ही नहीं रहा, उनको इस बात का भय ही नहीं है कि अगर वो पकड़े जाएंगे तो उनके साथ कितना बुरा हश्र हो सकता है। और ये खबर कोई ऐसी पहली खबर नहीं है जो बिहार से सामने आई है। ऐसी तमाम खबरें बिहार से आए दिन सामने आती रहती हैं, जिन खबरों में साफ तौर पर ये दिखता है कि बिहार के जो आपराधिक छवि के लोग हैं, जिनका माइंड ही क्रिमिनल माइंडेड है, जिनके दिमाग में दिन रात ही घूमता है कि किस प्रकार से किसी बड़े अपराध को अंजाम देना है, उनके मन में कोई डर ही नहीं है, इस बात का भय ही नहीं है कि अगर हम पकड़े जाएंगे तो हमें किस प्रकार की सजा मिल सकती है। बाकी आप पूर्णिया के जो तनिष्क के शोरूम में इतनी बड़ी घटना हुई है, जिस प्रकार की डकैती हुई है, लूट हुई है, दो करोड़ की चोरी जिस प्रकार से की गई है, आप इस पूरे मामले को कैसे देखते हैं और इस प्रकरण पर क्या कुछ कहना चाहेंगे, आपकी क्या राय है, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताइएगा। साथ ही ये भी लिखिएगा कि बिहार में हो रहे इस प्रकार के अपराधों पर कैसे रोक लगाई जाए। इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करते हैं। मेरा नाम डॉली है और आप देख रहे थे Sach Talks.